बाइबल में ये नया नियम की सिद्धांत है, पुरुष बगैर स्त्री नहीं, स्त्री बगैर पुरुष नहीं। हालेलुया। पहला कुरिन्थी ग्यारह ग्यारह बारह। तो भी प्रभु में न तो स्त्री बिना पुरुष। हम्म, हम्म,
तो भी प्रभु में न तो स्त्री बिना पुरुष और न पुरुष बिना स्त्री के है।
हम्म, हम्म, देखो स्त्री भी जन्म होना चाहिए, पुरुष तो चाहिए। तो पुरुष जन्म होने के लिए स्त्री तो चाहिए, दोनों जरूरी है। आगे। हम्म,
क्योंकि जैसे स्त्री पुरुष से है वैसे ही पुरुष स्त्री के द्वारा है, परंतु सब वस्तुएँ परमेश्वर से हैं।
हम्म, हम्म, सब पर सब वस्तुएँ परमेश्वर से है। पुरुष स्त्री से आता है, स्त्री भी पुरुष से आता है। परमेश्वर ने किया है। परमेश्वर एक अथॉरिटी रखा। देखो नॉर्मली क्या है, अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, यही मैं बार बार बता रहा हूँ। इफिसियों के पाँच तेईस पढ़ो, वहाँ पर पता चलेगा। लोग हमेशा एक भाग को लेंगे। इफिसियों की किताब पाँच का तेईस, क्योंकि पति पत्नी का सिर है। हालेलुया। हम्म, हम्म,
क्योंकि पति पत्नी का सिर है, जैसे कि मसीह कलीसिया का सिर है,
सिर है। हम्म, कलीसिया का देखो, मसीह कलीसिया का सिर है। देखो आगे। हम्म,
और स्वयं ही देह का उद्धार करता है।
हम्म, उद्धार करता है। देखो क्या क्या चीज है, केवल अथॉरिटी है, अधिकार है क्या केवल? क्या आ रहा है? मसीह कलीसिया का सिर है, वहीं पर फुल स्टॉप नहीं है। और देह का उद्धार करता है, उसके लिए अपना आप को देता है। शुद्ध जल से स्नान करने के लिए, महिमामय कलीसिया बनाने के लिए, कोई भी जूरी कोई भी रिंकल न रहे, उसके लिए अपना आप को दे दिया। कलीसिया का उद्धार करता है। यही पुरुष लोग समझ लो, स्त्री लोग भी समझ लो, आपके बच्चे लोगों के ऊपर आपका अधिकार है, वो भी प्रेम से चलाना चाहिए। पिटाई तो करनी चाहिए, ऐसा पिटाई मत करो कि मर जाएगी। कभी भी ऐसा शराब मत दो तुम मर जाओ। ऐसा शैतान आपके मुंह से बोलने मत दो। मुंह को परमेश्वर को दो, परमेश्वर दो दें आपके मुंह को। परमेश्वर आपको अधिकार दिए हैं, तोड़ने के लिए नहीं, संभालने के लिए, बनाने के लिए। स्वही देह का उद्धार करता है। मैं अथॉरिटी हूँ, हम्म, चलो तुम मेरे अधीन रहो, हम्म, ऐसा कर सकते हैं। पुराने नियम में कर सकते हैं, लेकिन नया नियम में हर अधिकार, इवन यीशु मसीह का अधिकार भी जबरदस्ती प्रभु नहीं करते हैं। प्रेम से उसके अधीन रहने के लिए हमको सिखाते हैं। अधिकार के नीचे रहेंगे, अधिकार को इस्तेमाल करेंगे।